हेलो दोस्तों, S.k Electronic's work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी, आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों जो मीटर होते हैं डिजिटल मीटर, बहुत से बोलते हैं कि रिपेयर नहीं होते। दोस्तों आराम से रिपेयर हो जाते हैं। और सबसे ज़्यादा फॉल्ट आता है इसमें, एक तो दोस्तों कंटिन्यूटी पे गलत रीडिंग दिखाना या रीडिंग दिखाना ही ना, और दोस्तों गलत वोल्टेज दिखाना या रेगुलर बीप साउंड बोलना। तो सबसे ज़्यादा तो दोस्तों प्रॉब्लम आती है, यही प्रॉब्लम आती है। और इस प्रॉब्लम का सही समाधान क्या है दोस्तों, मैं अभी आपको दिखा देने वाला हूँ। जैसे हम जब मल्टीमीटर खोलते हैं तो उस समय पर दोस्तों सभी रेजिस्टेंस यहाँ पे इसमें बहुत सारी रेजिस्टेंस बर्न हुई रहती हैं, लेकिन मोस्टली रेजिस्टेंस जो बर्न होती है सबसे पहले वो कौन सी है और उसकी जगह एसएमडी लगी होती है, वो उसके एसएमडी की जगह दोस्तों आप वैसे वाली कौन सी लगा सकते हो, बैंड वाली। तो यही चीज़ मैं दोस्तों दिखा देने वाला हूँ। सबसे पहले अब मैं साबित कैसे करूँ कि ये मीटर ख़राब है, तो मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ। जो कंटिन्यूटी मोड होता है इसका, इस पर हमारे तीन साढ़े तीन वोल्ट के आसपास आते हैं। जैसे हमारे पास देखिए न्यू मीटर है, इससे मैं आपको एक बल्ब जला के दिखाता हूँ, एलईडी बल्ब। तो देखिए दोस्तों एलईडी बल्ब आराम से ग्लो है, कोई भी रीडिंग उसमें मीटर में भी शो नहीं हो पा रही है। ठीक है, मतलब जैसे भाई मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, ये जो बल्ब है आराम से ग्लो हो पा रहा है, देखिए। ठीक है, अब ये जो मीटर ख़राब है मैं इससे चेक करा के दिखा देता हूँ आपको। देखिए इससे कोई भी बल्ब ग्लो नहीं हो रहा और रीडिंग देखिए तीन सौ अड़सठ के आसपास आ रही है, यानी गलत रीडिंग दिखा रहा है। और साथ में दोस्तों बल्ब भी ग्लो नहीं हो रहा है। ऐसे नहीं कि इसमें जो तीन तीन सवा तीन वोल्टेज आती है वो भी नहीं आ पा रही है। और दूसरे मल्टीमीटर से देखिए बिल्कुल आसानी से आ रहे हैं, प्लस पे प्लस लगा रखा, माइनस पे माइनस, दोनों मीटर में, और दोनों ही ऐसे लगाए हैं। अब मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, इसके निगेटिव पॉजिटिव एक जगह मिला के दिखा देना चाहता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर भी हमारी कोई रीडिंग नहीं है, वैसे यहाँ पे नहीं दिखाता, अगर ख़राब ज़्यादा हो जाता है कंडीशन में तो दोस्तों वो अपना रेगुलर बीप साउंड बोलता है। तो दोस्तों अब मैं आपको दोस्तों पहले नए मीटर में वोल्टेज चेक करा के दिखा देता हूँ। मेरे पास यहाँ पे बैटरी से दो वायर आए हुए हैं बारह वोल्ट के, ये देखिए ये पॉजिटिव पे लगाया, ठीक है, ये हमने निगेटिव पे लगाया। तो देखिए बारह पॉइंट चालीस इकतालीस वोल्टेज है। ठीक है, अब मैं इस मल्टीमीटर चेक कराता हूँ। पहले मैं इसे डीसी मोड पे लगा लेता हूँ मीटर को, मैं इसे डीसी मोड पे लगा लिया, ये कंटिन्यूटी मोड पे था। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों वोल्टेज इन्फिनिटी दिखा रहा है। देखिए मतलब इसमें ये कहना मतलब ये कि बीस से भी ऊपर वोल्टेज है, मीटर का कहना ये है। इससे ऊपर ज़्यादा होती तो दोस्तों मुझे भी करंट लग जाता, भाई पचास से ऊपर होती तो मेरे भी छूने में दिक्कत होती। तो दोस्तों इतनी इसमें नहीं है, जबकि और उसी नए मीटर में दोस्तों वो काउंट हो रहा है। तो दोस्तों खोलते हैं इसको, रिपेयर करते हैं। जो बंदे नए हो यार सब्सक्राइब कर लो, बिल्कुल फ्री है, इंडियन चैनल है, आपके लिए बनाया गया दोस्तों, बिल्कुल फ्री में नॉलेज दी जाती है, बिल्कुल प्रैक्टिकल आपको रिपेयर करके दिखा दिया जाता है। तो जैसे मैं दोस्तों मल्टीमीटर खोल रहा हूँ तो इसमें मुझे कुछ रेजिस्टेंस बर्न हुई हुई दिखाई दे रही है। जैसे यहाँ पे देख सकते हो एक रेजिस्टेंस यहाँ पे बर्न हुई हुई है पीएफ के पास। सबसे ज़्यादा ये रेजिस्टेंस बर्न होती है कंटिन्यूटी के लिए, यही रेजिस्टेंस लगी होती है, रीडिंग के लिए भी यही रेजिस्टेंस होती है। यहाँ पे जो ये रेजिस्टेंस देख रहे हो इसकी वैल्यू क्या होती है मैं आपको बता देना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने पहले भी ऐसे मल्टीमीटर काफ़ी रिपेयर किए हैं। यहाँ पर जो वैल्यू रेजिस्टेंस लगी होती है और बाकी मुझे यहाँ पे सब दिखाई दे रहे हैं, ये 901 की होती है, यानी कि 900 ओम की। 900 ओम की रेजिस्टेंस यहाँ पे लगी हुई है दोस्तों। और 900 ओम की जगह आप दोस्तों आप टोलरेंस के हिसाब से एक दो परसेंट ऊपर नीचे कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। वरना आप फिक्स लगाएं तो अच्छा है, आपको रीडिंग अच्छी मिलेगी। लेकिन फ़िलहाल मेरे पास 900 ओम की नहीं है, वन के की रेजिस्टेंस है। मैं आपको उसको लगा के चला के दिखा देना चाहता हूँ कि ये वर्क करता है नहीं करता है। ये दोस्तों वर्क करता है, लेकिन कुछ ही परसेंट का आपने जो कंटिन्यूटी मोड है उसमें वोल्टेज थोड़ी सी दोस्तों आपको कम मिलने वाली है अगर आप दोस्तों यहाँ पे वन के की लगाते हो, क्योंकि दोस्तों सौ ओम में बहुत डिफरेंस हो जाता है। फिर भी मैं यहाँ पे दोस्तों इस वाले सिरे पे लगा के दिखा देना चाहता हूँ। अगर आपको सारे पूरे मल्टीमीटर की सारी रेजिस्टेंस की वैल्यू चाहिए तो मुझे कमेंट कर दो, मैं वीडियो बना दूंगा। सारे कंपोनेंट की जगह कौन-कौन सी बैंड वाली कैसे लगा सकते हो, सारी रेजिस्टेंस पे कौन-कौन सी वैल्यू की लगी है, कितने ओम की, कितने किलो ओम की, तो मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। पहले मैं आपको ये रिपेयर कर कर दिखा देना चाहता हूँ, क्योंकि ये दोस्तों सबसे ज़्यादा फॉल्ट आता है रीडिंग गलत दिखाना और कंटिन्यूटी पे वोल्टेज वगैरह ये सब चीज़ चेक ना होना। मतलब कंटिन्यूटी वोल्टेज तो चेक नहीं होती, मेरा कहने का मतलब जो तीन साढ़े तीन वोल्टेज आती है उसी के द्वारा हमारे ओम्स निकाले जाते हैं। जब तक वो रीडिंग सही नहीं आएगी, वोल्टेज सही नहीं आएगी उस पर, जब तक दोस्तों हमारे कंटिन्यूटी मोड पे ना तो डायोड चेक होगा ना रेजिस्टेंस चेक होगा, मतलब गलत वैल्यू दिखाएगा, मीटर गलत वैल्यू दिखाएगा। तो सबसे ज़्यादा ये जो रेजिस्टेंस है दोस्तों बर्न हो जाती है। इस रेजिस्टेंस को मैं यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे बैंड वाली रेजिस्टेंस लगा देता हूँ वन की, ठीक है ना, वन के की। तो मैं यहाँ पे दोस्तों वन के की रेजिस्टेंस लगाऊंगा अभी और अभी आपको दिखाऊंगा। दोस्तों ये जो आप इसमें काला डॉट देख रहे हो ये इसकी आईसी होती है, ये बहुत ही कम आईसी ख़राब होती है, क्योंकि पहले क्या होया करता था मुझे भी इतना कुछ नहीं पता था कि ये ज़्यादा ख़राब। जब मैं रिपेयर करने लगा इन मीटरों को मैंने कर कर के देखे तो मुझे मैंने पूरी परफेक्टली इसलिए आपके लिए वीडियो बनानी चाहिए। अब नेक्स्ट टाइम में ये वीडियो मैंने सोचा कि अब ये मीटर ख़राब तो हो ही गया, अब आपके लिए वीडियो बनाई जाए, क्योंकि ये फॉल्ट आता है। और मीटर दोस्तों डेढ़ सौ, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ रुपये से कम नहीं आता, डेढ़ सौ, दो सौ से कम आता ही नहीं है। और आपका पचास पैसे रुपये में, पचास पैसे में काम हो जाएगा तो इससे अच्छी क्या बात है। आपको एक रुपये की चार, एक रुपये की दो के आसपास रेजिस्टेंस मिल जाती है आराम से। ठीक है जी, यहाँ पे देख सकते हो हमने रेजिस्टेंस लगा दी है, आप देख सकते हो आपके बिल्कुल सामने बिल्कुल लाइव वीडियो है, कोई भी यहाँ पे कट्टा पिट्टी है जोड़ी जाड़ी नहीं की हुई है। ठीक है जी, तो यहाँ पे रेजिस्टेंस लग गई है। अब ज़रा इसको चेक कर लेते हैं कि ये वर्क कर रही है नहीं कर रही है। जो मीटर से वोल्टेज आती हैं, दूसरे मीटर से जो वोल्टेज आ रही है तीन साढ़े तीन, वो मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ। अब कंटिन्यूटी मोड से मैं दोस्तों आपको दिखा देना चाहता हूँ।
तो दोस्तों देखिए मैं अभी कंटिन्यूटी मोड चेक करूँगा इसका की वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है, और फिर दोस्तों वोल्टेज रेंज चेक करूँ। पहले वोल्टेज रेंज चेक करा के दिखा देता हूँ। जो दोस्तों दूसरे मल्टीमीटर से जो वोल्टेज आ रही है वो दिखा देता हूँ कि वो काम कर रहा है नहीं कर रहा है। तीन साढ़े तीन सवा तीन वोल्टेज आती है, तीन पॉइंट बीस के आसपास। तो दूसरे मीटर से जो वोल्टेज आती है वो दिखा दूँ। देखिए तीन पॉइंट तेरह वोल्टेज यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट दिखा रहा है। अभी थोड़ा सा कैमरा जूम है, मैं जूम आउट करता हूँ अभी अभी आपको दिखाता हूँ। देखिए ये दूसरे मीटर की कंटिन्यूटी की रीडिंग है। देखिए देखिए तीन पॉइंट ग्यारह के आसपास वोल्टेज आ रही है। तो इसका मतलब दोस्तों मल्टीमीटर काउंट करने लगा है अच्छे से रीडिंग को, ठीक है। ये हमारा करने लगा, पहले दोस्तों ये गलत दिखा था। अब इसकी कंटिन्यूटी मोड पे लगा के दोस्तों इस मीटर की भी, इस मीटर से हम वोल्टेज चेक कर लेते हैं कितनी आ रही है। सौ ओम का फासला है तो दोस्तों थोड़ा बहुत अप डाउन में दिक्कत हो सकती है। तो देखिए प्लस पे प्लस लगाते हैं, माइनस पे माइनस। देखिए टू पॉइंट सेवेंटी एट के आसपास वोल्टेज आ रही है। तो मीटर तो हमारा दोस्तों ठीक हो चुका है, बस थोड़ा सा दोस्तों दिक्कत है कि हमने तो फिक्स वैल्यू की नहीं लगाई। यहाँ पे आपको 900 ओम की रेजिस्टेंस लगा देनी है, आपका परफेक्टली काम हो जाएगा। तो दोस्तों हमारा वैसे मल्टीमीटर काम करने लगा, डीसी रेंज सही चेक करने लगा, कंटिन्यूटी पे भी रीडिंग दोस्तों हमारी आ चुकी है। तो आज के लिए इतने दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आपका दिन शुभ।